और भक्तों ने उस पलंग को चारों पाए पगड़ दरह से उपर उठा दिया श्री गुरु माराग जी श्री नंगली निवासी बगवान जी ने कहा क्या कम जे सब ने हाथ लोड़ दिये कि बभू ये लीला हमें समझ में नहीं आई तो उन्हों ने फिरमाया उन्हों ने कहा कि जिस प्रकार आप मुझे इस वक्त अपने सर पर देख रहे हो मैं तुमारे सर पर माजूद हूँ मैं सदा इसी तरह तुमारे सिर पे उपर रहूँगा मुझे ऐसे ही मानना क्योंकि मैं कणण में हूँ मैं जर्रे जर्रे में हूँ मुझे से अदक कोई भी नहीं है आज अगर हम लोगों को उनका कहीं अभाव नजराता है या जिसको अन्वब नहीं होता है जिसको उनकी अन्वूती नहीं है उसके लिए इस भाव में आप इस बात को समझेंगे कि कोई फकीर अपने शिशे के साथ जा रहा है बजार में और उस बजार में बहुत भीड है बहुत सारी दुकाने हैं और सब अपना समान बेचने में लगे हुए है कोई टमाटर बेच रहा है, कोई बिंडी बेच रहा है कोई क्रियाने का समान बेच रहा है और शोर श्राबा है सांज का समय है तो वो फकीर अपने शिष्टे कहते हैं बोला मंदीर में तुझे आर्टी की अवास सुनाई दे रही है ये जो साथ में इतनी प्यारी प्यारी गंडियां बज रही है इतनी प्यारी दोलक की रिदम है क्या तुझे सुनाई दे रही है बोले गुरुदेव यहां क्या सुनाई दे रहा है मुझे तो ये सिफ बजार की बातें सुनाई दे रही है मुझे कोई गंडिया और कोई आर्टी सुनाई नहीं दे रही है बोले त्यां से सुनो बोले नहीं मुझे कुछ सुनाई नहीं देता मुझे तो ये भीड़ की आवाज ये सुनाई दे रही है गुर्देव ने अपने छोले में हाथ डाला और मुठी भरी चांदी के सिक्के थे और उस सड़क पर दे मारे के और जैसे ही तो सिक्के एकदम से सड़क पर गिरे चंचनाट की आवाज हुई उस चंचन की आवाज एकदम से वहां शोर मच गया परे किसी के सिक्के गिर गए एक मुठी और भरी तो और गिर दी एकदम से शांती होगी सब सिक्कों की तरफ दौड़ पड़े विशांती में लोग तो सिक्के चुग रहे थे और उस फकीर ने उस गुर्देव ने कहा कि बेटे उस सुनाई दे रही यह वाज तो पहाड़ की साथ में चोटी है वहाँ पर एक बड़ा प्यारा मंदिर है और वहां बड़ी प्यारी आर्थी की धूंचल नहीं है और नहा वह सिक्कों को हिकठा कर्णे में लगे अगर आज हमें उसकी अंगुती नहीं होती आज हमें उसका नहीं होता है तो इसलिए हमें उसकी अंगुती नहीं होती क्योंकि हमें हम उसके लिए वो करते ही नहीं जिसके लिए हमें हमारे महापुशों ने हमारे कुर्देव ने आ गया दिए हमकरी नहीं प्रेमियों मेरे नंगली निवासी ने जिसे अपनी गुलानी दी है उसके घर पे सारे जमाने ने सलावे दी है मेरे श्री नंगली निवासी गुलान ऐसे हैं जो उनका अनवख करते हैं जो उनको हर्स में अपने सिर के उपर देखते हैं जो हर्स में उनको अपने अंगसंग मानते हैं वो उनसे कभी अलग हुए ही नहीं तो गुर्देव के कहे ह अनुसार, शक्त के रूप में, नाम के रूप में, वो तो तुम्हारे रोंपरों में बसे हुए हैं, तुम्हारे स्वास स्वास में हो चल रहे हैं, श्री गुरु माराई तुमसे कभी अलग नहीं थे, ना कभी अलग हैं और ना कभी अलग तुमसे होंगे, केवल अपने गु चाहोगे तो आपको उसी रूप में नज़ आएंगी बस इतना ही कहना है यहीं संदेश है और सदेश से और यह तो मैं कहूं करूं के जन्म से नजाने कब से कई संदेश चला नहें है बजन करो ध्यान करो दिम्रत करो बूदेब के कष़ लोग ओड़ लो जुब sites सदा सदा धन्य हो जाएगा कुनिये जैकारा गोंड मेरे श्री गुर्माहरा राज की देर्श बहुत बहुत